नमस्कार आप देख रहे हैं रास्टे खबर मैं हूँ अपसत आर्थी रहे हैं खबर राजिस्थान के चितोडगर जिले की जहां जिलार राच किये सावलिया जी महिला और बाल चिकत साले में लगे पालन ग्रहे में इस वर्स में तीसरी बार घंटी बची जहां नर्सिंग स्टाफ द्वारा पालन ग्रहे में देखने पर उसमें नवजाद बालिगा में दी जिसका चिकत साको द्वारा उपचार किया गया इसकी सूचना ड्यूटी पर उपस्तित चिक्तसकों को दी जिन्होंने उस बच्ची की जांच की जिसमें पाया कि बच्ची लगब दो घंटे पहले ही पैदा हुई थी और इसके पस्तात चिकितसकों ने उसे गहन चिकितसा इकाई में ले जाकर उसका उपचार प्रारम किया जिसकी सूचना बाल कल्यान सिमिती की अध्यक शुशीर लड़ा को दी गई सूचन मिलने पर सुषी लड़ा मौके बच्चिक साले पहुची और बालिका की स्वास्थे के बारे में जानकारी प्राप्त की चिकित सकों ने बताये कि बालिका का वजन कम है और उसका उपचार जारी है कल पालनागरह में रात को आठ बजे है गंटी बजी तो डूटी स्टाफ में जाकर देखा तो एक बच्ची वाथी पालनागरह में उसको तुरंत हमने हमरा आईशियों शिफ्ट किया बच्ची को उसका वजन दो किल्लों 200 ग्राम के करीब है बच्ची वजन में कम है नॉर्मल में रात को बच्ची आई है उस आधार पर बालके लेंड समीति के मैं और मेरे सदर से सबाकर गए आजशादी ब्या होने से रुक नहीं पाए जानकारी लिए शांता नर्स जो पालना का प्रभारी है उसने बताया कि बच्ची स्वस्थ दिख रही है और दो-चार गंटे की पहले जन्मी हुई लग रही है और सबसे बड़ी बात यह है कि बच्ची बहुत सुन्दर टी-शिट और निकर में पहने हो